श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि सावन का बहुत ही पवित्र सा महीना चल रहा है और आ गई है सावन के महीने में पड़ने वाली हरियाली तीज, जो कि इस महीने को और भी खास और भी विशेष बनाती है। काफ़ी ज़्यादा लोग परेशान होते हैं अपने हस्बैंड और वाइफ को लेके, भैया पति हमारी बात नहीं सुनते, भैया पत्नी हमारी बातें नहीं सुनती। तो ये वीडियो आपके लिए है। और सबसे अच्छी बात यह है कि आप हरियाली तीज रहते हो या फिर नहीं रहते हो, आप इस उपाय को कर सकते हैं, जो कि पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगा, ठीक है ना। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं प्रेम की। जरूरी नहीं है कि वो प्रेम सिर्फ हस्बैंड और वाइफ के बीच का ही हो, भाई बहन के बीच का भी हो सकता है, भाई भाई के बीच का या फिर बहन बहन, किसी में भी प्रेम अगर नहीं बनता, घर में हमेशा अशांति रहती है, तो आप इस उपाय को करेंगे, ठीक है ना। यहाँ पे हमें कोई दीपक नहीं जलाना है, सिंपल सा आपको इस तरीके से एक छोटा सा दिया लेना, ठीक है ना। मार्केट में मिलेगा या फिर चाहो तो पुराना भी ले सकते हो, मिट्टी का दिया लेना। मिट्टी के दीपक को लेकर के आपको साथ ही साथ लेना होगा हरा मूंग, बहुत ज़्यादा मत लेना। जब भी लड़ाई झगड़े की बात आती है, जब भी प्रेम को बढ़ावा देना हो तो आपको हरा मूंग लेना चाहिए, इसलिए हमें थोड़ा सा हरा मूंग लेना। हरे मूंग को लेने के बाद में आपको इस तरीके से लेना होगा शमी का पत्ता। कितने? एक शमी का पत्ता लेना है, इससे ज़्यादा आपको नहीं लेना। सिर्फ इतने सामान को लीजिएगा। साथ ही साथ महादेव की सबसे प्रिय चीज़ जो कि होती है बेलपत्र, तो आपको एक बेलपत्र भी लेनी है, ठीक है ना। फिर उसको लेकर के पहुंच जाना महादेव के शिवलिंग के पास में। मेरी बात बहुत ध्यान से सुनिएगा, आपको हरे मूंग को महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित नहीं करना। आप कहोगे भैया आपने हरा मूंग फिर बता क्यों दिया? देखो, आपके घर में चाहे हस्बैंड वाइफ के लिए कर सकता है, वाइफ हस्बैंड के लिए कर सकती है, भाई बहन के लिए, बहन भाई, मतलब कोई भी इंसान किसी के लिए भी इस काम को कर सकता है, ठीक है ना। सबसे पहले महादेव के शिवलिंग के पास पहुंचेंगे। मैंने जो आपको शमी का पत्ता दिखाया, शिवलिंग पे एक स्थान होता है जिसे हम लोग खाली जगह के नाम से जानते हैं, ठीक। ये जो स्थान आपको दिखता है ये है माता का हस्त कमल, और यहां से जो स्थान स्टार्ट होता है ये माता अशोक सुंदरी का। इन दोनों जगहों के बीच में एक स्थान होता है जो पिंक कलर से मैं पेंट कर रहा हूं, ये स्थान होता है खाली जगह, ठीक है ना। इसी खाली जगह पे जो आपके पास में शमी का पत्ता है, उस शमी के पत्ते को समर्पित करेंगे। जो आपके पास में तांबे के लोटे में जल होगा, उस जल को यहां पर समर्पित करेंगे चंपेश्वर महादेव के नाम से। अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनिएगा, जल चढ़ाने से पहले हमें एक बेलपत्र उस व्यक्ति का नाम और गोत्र बोल करके महादेव के शिवलिंग के ऊपर जरूर रखना होगा, जो व्यक्ति आपसे गुस्सा रहता, लड़ाई करता, झगड़ा करता, आपको प्रेम बढ़ाना है तो आपको बेलपत्र के ऊपर उस जल को चंपेश्वर महादेव के नाम से समर्पित कर देना। जब आप इन सारे काम को कर लो, उसके बाद में मैंने आप लोग को एक दीपक दिखाया है, दिखाया ना। उस दीपक के अंदर आपको कुछ डालना नहीं है, तेल वेल कुछ भी नहीं, सिर्फ उस मिट्टी के दीपक को यहाँ पे रखना और जो मैंने आपको हरा मूंग दिखाया उस हरे मूंग का जो भोग है वो महादेव के शिवलिंग के पास में उसी दीपक में लगा करके अगर हरियाली तीज के दिन सुबह से लेकर के शाम तक के टाइम पे कभी भी आप कर लेते हैं तो आपके घर में कभी लड़ाई झगड़े नहीं हो सकते, हमेशा प्रेम आपके घर में बना हुआ ज़रूर होगा, ठीक है ना। तो पहले उपाय की बात आपको समझ में आ गई है। आगे बढ़ते हैं बस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ। और ये जो दूसरा उपाय है ये भी आपके घर में, आपके परिवार में प्रेम को बढ़ावा देने के लिए है। इस उपाय को भी आप अपने घर में कर सकते हैं, ठीक है ना। इसके लिए हमें सिर्फ दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले तो यहाँ पे स्क्रीन पे आपको कुछ लाल पाउडर दिख रहा होगा, यह है कुमकुम या फिर आप इसे रोली भी कह सकते हो, ठीक है ना। तो कुमकुम ले लो या फिर रोली ले लो। इसका पेस्ट बनाना, ऐसे सूखा सूखा मत लेना, इसका पेस्ट बनाना। साथ ही साथ आपको लेना होगा एक पीपल का पत्ता, बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, एक पीपल का पत्ता, और वो भी पत्ता चाहे नीचे गिरा हुआ हो चाहे पेड़ में लगा हो, कहीं पे भी हो, एक पीपल का पत्ता लेना। मैंने आप लोगों को कुमकुम दिखाया, रोली दिखाया। आपको क्या करना है, उसी कुमकुम रोली से पीपल के पत्ते पे 5 बिंदियां लगानी है। कुछ बोलना वगैरह नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अपने परिवार का ध्यान करना है, गोत्र बोलिएगा, नाम बोलना, और 5 बिंदी उसी कुमकुम रोली से पीपल के पत्ते के ऊपर लगा देना है ना। इस पीपल के पत्ते को उठाना, आपके घर में जितने भी रूम्स हों, कमरे हों, उन सभी कमरों में लेकर के पीपल के पत्ते को हरियाली तीज के दिन लेकर के घूम लेना। और फिर आप इस पीपल के पत्ते को उठाना, लेकर के पहुंच जाएंगे वट वृक्ष के नीचे, यानी कि बरगद पेड़ के नीचे जाना, और बरगद पेड़ के पास में उस पत्ते को, पीपल के पत्ते को वहां पे रख देना जिस पर आपने 5 बिंदियां लगाई थी। एक चीज का ध्यान रखिएगा, जब आप पीपल के पत्ते को वट वृक्ष के नीचे रखोगे तो वटकेश्वर महादेव का तो ध्यान करेंगे ही करेंगे, साथ ही साथ जो बेलपत्र की डंडी रखिएगा वो आप अपनी तरफ रखिएगा और पत्ती का जो पोर्शन रखिएगा वो आपको पेड़ की तरफ रखना होगा। जो भी व्यक्ति इस तरीके से हरियाली तीज पे इस उपाय को 5 बिंदी वाला कर लेता है, उनके घर में हमेशा सुख शांति समृद्धि बनी रहती है, कभी भी घर में लड़ाई झगड़े का माहौल नहीं होता, ठीक है ना। करके देखिएगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने बात कर ली है अपने दो उपाय की। आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो के हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ, और ये तीसरा उपाय करना है दूर्वा के साथ में। क्या इसके फायदे हैं और कहाँ से करना है, कहाँ पे करना है, इसकी बात मैं आपको तब बताऊंगा जब आप सभी लोग करेंगे वीडियो को लाइक। मेरे जितने भी भाई बहन आवाज़ मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है ना। देखो भाई, समझने की कोशिश करते हैं इस उपाय को। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं कि इस उपाय को हम करते हैं या करने जाते हैं तो हमें इससे फायदा क्या होगा। कोई भी व्यक्ति अगर आपके घर का है जिसका पीछा बीमारी नहीं छोड़ रही है, हमेशा वो व्यक्ति बीमार ही रहता है, बहुत दवा बहुत मेडिसिन खाना है, तो आप इस उपाय को करेंगे, ठीक है ना। उसके लिए आपको लेना होगा इस तरीके से दूर्वा, ठीक है ना। जो हरी दूर्वा आती है वही दूर्वा लेंगे और हमें 7 दूर्वा की जरूरत पड़ेगी, है ना। इससे ज्यादा मत लेना, जो हरी वाली दूर्वा आती है 7, वही दूर्वा लेनी है।
दूर्वा लेने के बाद में आपको फिर से जरूरत पड़ेगी शमी के पत्ते की। हमने पहले उपाय में एक शमी का पत्ता लिया था, लेकिन इस उपाय में हमें दो शमी के पत्तों को लेना होगा, ठीक है ना। अब इन दो शमी के पत्तों को लेंगे, साथ ही साथ दूर्वा लीजिएगा, एक तांबे का लोटा लेंगे, उसमें जल भरेंगे अपने घर से और सीधा पहुंच जाना महादेव के शिवलिंग के पास में। फिर से बता रहा हूं, चाहे ये उपाय सुबह कर लो या फिर शाम को करो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। इतना सब कुछ करने के बाद में आपको करना होगा एक काम, और वो काम क्या है कि जो मैंने आपको दो शमी के पत्ते दिखाए हैं, जो पहला शमी का पत्ता समर्पित करोगे वो आपको महादेव के शिवलिंग के ऊपर चढ़ाना होगा, और जो दूसरा शमी का पत्ता होगा, मैंने जो खाली जगह आपको बताया था पहले उपाय में, उस खाली जगह वाले स्थान पे आपको दूसरा शमी का पत्ता समर्पित करना, ठीक है ना। शमी का पत्ता समर्पित करने के बाद में आपके पास में तांबे के लोटे में जल होगा, उस जल को शिवलिंग के ऊपर समर्पित नहीं करना है, ना तो शिवलिंग के ऊपर ना तो जलाधारी पे। हमें उस जल को माता के हस्त कमल पर, जिसे हम लोग कटी भाग बोलते हैं, उस स्थान पर गोल गोल करते हुए आपको समर्पित करना। देखो यहां पे मैं आपको दिखा नहीं पा रहा हूं कि गोल गोल कैसे चढ़ाओगे, बट आपको ऐसे सिर्फ इसी साइड नहीं, पूरा ऐसे घुमा करके गोल गोल आपको चढ़ाना होगा, ठीक है ना। चढ़ाने के बाद में मैंने आपको दिखाया हुआ है दूर्वा, कितनी दूर्वा, सात दूर्वा दिखाई है। उस सात दूर्वा को आपको समर्पित करना है माता के, माता अशोक सुंदरी के स्थान पे एक एक करके। यहां पे जब आप समर्पित करोगे तो आपको अवधूतेश्वर महादेव, बीमारी को दूर करने के लिए दो महादेव का नाम लिया जाता है, एक तो कुंदकेश्वर महादेव और दूसरे अवधूतेश्वर महादेव के नाम से दूर्वा को समर्पित करना। समर्पित करने के बाद में फिर एक लोटा शुद्ध जल तांबे के लोटे से श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करके समर्पित करेंगे। ध्यान रखिएगा, जब जल चढ़ाना तो फिर उसके बाद में सात की सातों दूर्वा को वहां से उठाना। जो भी व्यक्ति घर में बीमार हो उस बीमार व्यक्ति को धीरे धीरे करके उस सात दूर्वा को सात दिनों तक अगर आपने खिला दिया तो उसकी कोई भी ऐसी दिक्कत नहीं आएगी शरीर में और वो व्यक्ति हमेशा स्वस्थ और निरोगी रहेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम लोगों ने तीन उपाय की बात कर ली है। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के सबसे आखिरी बहुत ही छोटे और बहुत ही इफेक्टिव उपाय की, जो कि आपको करना है ना। देखो, आपको पता होगा कि हरियाली तीज के जो दिन होते हैं उस दिन मेहंदी लगाने का जो महत्व है, जो प्रावधान है, वो बहुत पहले से चलता हुआ चला रहा है, पता है आप सबको ना। देखो यहाँ पे क्या करना है, अगर आपने अपने हाथों में मेहंदी लगा रखी है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको क्या करना है, नहीं लगाई है तो भी कोई दिक्कत नहीं है और लगाई है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आपको इस तरीके से मेहंदी के पत्ते मार्केट में मिल जाएंगे, मार्केट मिल जाए, कोई पेड़ हो, अगर नहीं मिलता है तो आप मेहंदी के पत्तों के स्थान पे शमी का पत्ता भी ले सकते हो। अगर मेहंदी का पत्ता मिल जाता है तो मेहंदी का लेंगे, वरना शमी का पत्ता लेंगे। इसको लेने के बाद में एक तांबे का लोटा लीजिएगा, उसमें जल भरिएगा और उसी जल के अंदर चाहे तो आपने मेहंदी के पत्तों को लिया हो या फिर आपने शमी के पत्तों को लिया हो, उसको लेकर के महादेव के शिवलिंग के पास में जाना और पूरा का पूरा जल एक ही बार में, धीरे धीरे यहाँ पे नहीं चढ़ाना, एक ही बार में महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करिएगा। लेकिन जब एक ही बार में समर्पित करोगे, इतनी तेजी से मत कर देना कि उसके छींटे आपके पैरों पे पड़े, और अगर महादेव को चढ़ाए हुए जल के छींटे आपके पैरों पे पड़ते हैं तो इससे आपको दोष लगेगा। इस चीज़ से बचना है और आपको जल समर्पित कर देना। यही जल बहता बहता जलाधारी से नीचे गिरेगा, इस जल को यहाँ से रोक लेना और जल को लेके आप अपने घर पे जाएंगे। पूरे कमरे में जितने भी रूम्स हों, जितने भी कमरे हों, उन सभी कमरों में अगर आप छिड़काव कर देते हैं, कभी भी आपके घर में ऐसी कोई अशांति नहीं आएगी। हमेशा आपकी फैमिली, आपका परिवार सुख, शांति और समृद्धि के साथ जरूर रहेगा। चौथा उपाय तो बहुत ईजी था, बहुत आसान था, तो आपको करना जरूर है, सिर्फ आपको जल ही चढ़ाना था। तो मैंने कोशिश की आप सभी लोगों को बहुत ही अच्छे से हरियाली तीज पे स्पेशल से उपाय को समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, कुछ पूछना है नहीं समझ में आया नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और मेरे जितने भी भाई बहन आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। और अगर आपको मुझसे बातें करनी है तो आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, सर्च करिएगा thenaturalplanet 108। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।